अभी मैं क्षेत्रा प्रोजेक्ट के बारे में समझाता हूँ। क्षेत्रा एक विशेष इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म है, जो भारत में रियल एस्टेट व्यापार में बढ़ती हुई ट्रेंड को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। क्षेत्रा का मुख्य उद्देश्य है, अपनाएँ, कमाएँ और आनंद है। क्षेत्रा का लक्ष्य पूरे भारत में 40 लाभ कमाने वाले होटल, resorts का अधिकार प्राप्त करना जो कि विभिन्न टूरिस्ट प्रांतों पर जैसे कि एक, पर्यटक हिल स्टेशन, दो, पर्यटक समुद्र तट स्थानों, तीन, तीर्थ क्षेत्रों, चार, राष्ट्रीय राजमार्गों। क्षेत्रा कंपनी के पास अभी तीन प्रॉपर्टीज हैं। वे हैं शिरडी में होटल साई संगम, तिरुपति में होटल सिंदरी पार्क और गोवा में कासा टिटोज। अन्य आने वाले प्रॉपर्टीज ऊटी, द्वारका, वाराणसी, अंडमान। क्षेत्रा की हर एक फ्रैक्शन की कीमत पाँच लाख रुपये है। निवेश लाभ एक, छः प्रतिशत से दस प्रतिशत हर साल की अपेक्षित वार्षिक लाभ, एवरेज मासिक किराए की लाभ रू दो हज़ार पाँच सौ। दो, क्लब मेंबरशिप, जिसका उपयोग सभी क्षेत्र और नेटवर्क प्रॉपर्टीज में कर सकते हैं। तीन, इन्वेस्टर और उनका परिवार हर साल तीन रात और चार दिन क्षेत्र और नेटवर्क प्रॉपर्टीज को अपने छुट्टी के लिए मुफ्त में उपयोग कर सकते हैं। चार, कंपनी हर फाइनेंशियल ईयर के अंत में ऑडिट करती है। ऑडिट के बाद जो भी लाभ आता है उसको कंपनी सभी इन्वेस्टर के बीच उनके फ्रैक्शन रेशियो के अनुसार लाभ विभाजित करती है। पाँच, सीएजीआर रिपोर्ट के अनुसार कैपिटल अप्रेसिएशन 2021 में ये तेरह प्रतिशत है, 2023 में ये बढ़कर तेईस प्रतिशत हो गया। छः, एनएसडीएल के माध्यम से हर फ्रैक्शन इन्वेस्टर के डीमैट खाते में 2000 प्रेफर्ड शेयरों का ट्रांसफर होगा और ये पूरी प्रक्रिया एमसीए के द्वारा किया जाता है। स्टैंप और processing charges applicable. Commercial properties में इन्वेस्टमेंट से कई लाभ मिलते हैं, जैसे एक, विविधीकरण, दो, बढ़ी हुई लिक्विडिटी, तीन, प्रवेश के लिए कम बाधाएं, चार, निष्क्रिय लाभ, पाँच, सरकारी और कानूनी सुरक्षा और छह, इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न। हमें ये गर्व से कहते हैं कि क्षेत्रा कंपनी ने रियल एस्टेट व्यापार को सभी के लिए सुलभ बनाने और अच्छा लाभ उत्पन्न करने के लिए डिजाइन किया है, जो भारत में किसी और ने नहीं किया है। इसलिए क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट करें, पीढ़ियों तक लाभ उठाएं। धन्यवाद।